तो आ रहा है रिबाउंड बहुत ही ज़बरदस्त। कपिल जरा आयशर के चार्ट्स देखिए। आज बड़ी एक रिपोर्ट आई जेफरीज की, हमने आपको प्री मार्केट में बताया भी था व्यूअर्स को कि वहाँ पे शायद गुंजाइश बन रही है, कुछ ज़्यादा पनिश कर दिया बाजार ने। आयशर तीन साढ़े तीन परसेंट ऊपर है।
जी, यहाँ पे बेसिकली आयशर मोटर में कुछ कैचअप रैली जैसा ही सिनेरियो क्रिएट हो रहा है। बाकी के जो टू व्हीलर्स कंपनी थे, बजाज ऑटो, हीरो, अपने टीवीएस काफी अच्छे मूव कर रहे थे। ये स्टॉक थोड़ा सा अंडर प्रेशर रहा था, लेकिन इसका स्टॉक का 48 ट्रेडिंग सेशंस में रहा हुआ था कि 3450 का एक रेजिस्टेंस लेवल हमें देखा था। तो आज ही एक ही झटके में स्टॉक ने काफी कंफर्टेबली ऊपर के साइड का ब्रेकआउट हमें देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि और भी एक पॉजिटिव सेंटीमेंट मिलना चाहिए। 3450 तक का उसका पॉजिटिव व्यू इंटैक्ट रहेगा और ऊपर में जो इसके इमीडिएट रेजिस्टेंस हम देख रहे हैं वो कहाँ ना कहाँ पे 3650 के यहाँ पे देखने मिल सकते हैं। तो स्टॉक में थोड़ा सा ऊपर का होने के बाद में थोड़ा सा कूल ऑफ हो सकता है, लेकिन 3350 तक स्टॉक पॉजिटिव रहेगा और 3380 का स्टॉप लॉस नीचे में प्लेस करना चाहिए। ओवरऑल में 3650 का अपसाइड पोटेंशियल।
एक छोटा स्टॉक ऑयल एक्सप्लोरेशन का आपको हमने प्री मार्केट में बताया था, सेलान ऑयल एक्सप्लोरेशन। डायरेक्टर साहब, इतना पुराना स्टॉक है वो कि हमारे डायरेक्टर साहब उसका स्टॉक ढूंढ के नहीं ला पाए, लेकिन पंद्रह बीस साल से ये कुछ करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब कंपनी चेंज हो गई, कंपनी के ओनर्स ही बदल गए, नए आए आठ परसेंट ऊपर। किससे बात की थी हमने इसके बारे में? आ, कपिल से नहीं, जय से बात की थी। जय, अब आप देख सकते हैं वापस से इसके चार्ट्स को देखेंगे। ओके, जय चले गए।
क्या चला है लेकिन जून से ये स्टॉक?
इसमें मैनेजमेंट चेंज हो गया है और जब मैनेजमेंट चेंज होता है तो कई बार नए इन्वेस्टर इसको देख, किसी भी कंपनी को वापस आ गए।
हाँ,
अच्छा, चंदन वापस आ गए। चंदन, आपका ओपनिंग ट्रेड रह गया था, कुछ टेक्निकल इश्यूज थे।
बिल्कुल, देखिए मैं एस्कॉर्ट्स कुबोटा पे फोकस करूंगा। आप देखोगे एस्कॉर्ट्स हमारा एक प्रिफर्ड पिक रहा है और काफी अच्छा सेटअप यहाँ पे बना हुआ है, तो एस्कॉर्ट्स पे फोकस किया जाना चाहिए। यहाँ पे 3180 के आसपास के हम सपोर्ट लगाएंगे, ऊपर में कहीं ना कहीं 3400 तक का टारगेट बनना चाहिए। टेक्निकल देखें तो 13-14 दिन का कंसोलिडेशन कंप्लीट हुआ है। निफ्टी ऑटो ओवरऑल यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है, लॉन्ग्स के बिल्टअप है, हम एक्सपायरी वीक में जा रहे हैं तो शॉर्ट कवरिंग भी बनेगा। तो एस्कॉर्ट्स कुबोटा पे फोकस रहेगा 3370 से 3400 रुपए तक के टारगेट के लिए।
ठीक है, ओके। आप एस्कॉर्ट्स कुबोटा ये दूसरी बार हमें बता रहे हैं, इसका कन्विक्शन काफी स्ट्रॉन्ग है आपका स्टॉक पे। ठीक है, इस टारगेट के साथ एंटर कर सकते हैं, स्टॉप लॉस का ध्यान जरूर रखें।